Hello students, welcome once again in Sundars classes. मैं Sundarsar एक बार फिर सब का स्वागत करता हूँ Sundars classes में. तो students, आज का मैं वीडियो जो लेके आया हूँ वो आपका हमारा जो टॉपिक है बहुत ही important टॉपिक है जिसमें अकसर हमें problem रहती है. समझने के अंदर बहुत ज़्यादा कटनाईयां हमें आती है और वो टॉपिक है हमारा conditional sentences का conditional sentences यह कैसे जो इस टाइप के sentences होते हैं जिनको समझने के लिए इनकी जिनकी एक structure जो समझने के लिए अक्सर जो हमें गलत फहमी हो जाती है बहुत सारी mistakes हमारी हो जाती है तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा conditional sentences की structure और जो खासतोर से तीन structure होती है इसका पहला पार्ट हमारा यह पार्ट पहला है यह तो पहले पार्ट के अंदर जो है आज मैं आपको present की जो conditional sentences होते हैं present के उसके बारे में हम चर्चा करेंगे तो स्टूडेंट से एक बार फिरून सभी friends से स्टूडेंट से जिन्होंने चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो इसे सबस्क्राइब जरूर कर लीजिए और इसे कोशिस कीजिए शेयर करने के भी तो स्टूडेंट लीजिए हम अपना ये वीडियो जो शिरू करते हैं लेसन अपना शिरू करते हैं देखते हैं क्या है इसे आज के इस particular lesson में और वीडियो को last तक जरूर देखिए ताकि पूरी तरीके से जो है आपको जो बात मैं आपको बताना चाहता हूँ आपको पूरी अच्छी तरीके से समझ में आ जाए तो चलिए हमारा lesson अब लेते हैं तो स्टुडेंट सबसे पहली बात तो यह होती है हमारी कि जो चीज हमें देखनी होती है वो यह कि conditional sentence होते क्या है सबसे पहले हमें क्या होते हैं इसके लिए simply आप यह कह सकते हो one action depends on another to be done simply बासा में अगर हम कहें तो जब एक काम होने के लिए किसी दूसरे काम पे depend होता है तो इस प्रकार के जो स्थिती होती है वो हमारी conditional sentences की स्थिती होती है यानि कि यह भी कह सकते हैं कि future में एक के बाद एक दो काम अगर होते हैं और एक काम depend करता है दूसरे काम पे तो इस प्रकार के जो स्थिती होती है वो स्थिती हमारी कहलाती है conditional sentences की अब अगर हम बात करें conditional में तो इसमें क्या जैसे example पे जोर्स में देखें जैसे you will succeed एक तो ये पार्ट हमारा भी तुम सफल होंगे कब होंगे भई यानि एक काम है सफल होना दूसरा काम है if you work hard अगर मेहनत करना तो इसमें कि दो काम है मेहनत करना और सफल होना तो दोनों कामें एक दूसरे पे डिपेंड यानि एक काम दूसरे काम के उपर निर्भर करता है कि अगर वो हुआ तो वो होगा इसी को conditional बोलते हैं इसी को हम शर्ट बोलते हैं यही हमारे conditional sentence होते हैं जिनको समझने के लिए अब main इसमें क्या होता है कि इसमें दो पार्ट सोते हैं conditional clause जो sentence होते हैं इनमें मुखे तैवाके में दो भाग होते हैं एक आप हमारा main clause होती है और दूसरा जो होती है हमारी if clause होती है या फिर conditional clause भी बोल देते हैं if सिरिफेक कि अदास के तबें हम conditional clause भी भी बौल सकते हैं क्योंकि जरूर नहीं है कि हर clause में आपको if भी मिले इसमें आपको unless मिल सकता है इसमें प्रोवाइडिट मिल सकता है इसमें जो है unless untill ये भी जो है आपको मिल सकते है इसमें when we मिल सकता है as soon as we मिल सकता है no sooner than तो यह भी जो है तो इसको आप conditional clause बोल सकते हैं दो clause हमारे पास होती है इसमें अब इसका क्या है major कि there are mainly conditions हमारे पास कितनी होती है इसमें ध्यान रखिए कि हमारे पास मुख्यत है तीन conditions होती है हमारे पास sentences की तीन conditions होती है उसमें पहले क्या होती है कि जब if clause present tense में हो जिसको हम condition first बोलती है दूसरी होती है जब if clause past tense में होती है इसको हम condition second बोलती है और तीसरी होती है हमारी कि जब if clause हमारी past perfect tense में होती है इसको हम बोलते है condition three तो आज के इस वीडियो में हम चर्चा जो करेंगे वो इसकी करेंगे वही present tense की यानि कि condition first के बारे में केवल हाज हम पढ़ेंगे इस वीडियो में इसलिए आपने शिरफ आपने आज जो focus करेंगे हम वो देखेंग हैं तूर्स सबसे पहले देखिए जिसें की condition first जो मारी first condition होती है, इसमें structure क्या होती है, sentence कि structure क्या होती है, इसमें अँमरे पास if होती है और इसके लावा कोई भी condition है ना हमारे पास if हो सकता है, provided भी हो सकता है, मैंने आपको बताए soon as भी हो सकता है, when भी हो सकता है तो यह जो अन्लेस अंटिल वगरा यह भी हो सकते कोई भी तो इसमें यह होता हमारे पास उसके बाद जो होता है यह जो क्लोज होती है हमारी इस क्लोज के अंदर सिंपल प्रेजेंट टैंस का यूज किया जाता है और उसके बाद जो नेक्स्ट जो हमारी होती है main clause ہوتی ہے उसके अंदर हमने use करना होता है simple future का तो ये structure को आपने ध्यान रखना students इस बात को आपने अच्छे तरीके से ध्यान में रखना है कि जो भी हमारे पास if होता है उसके बाद simple present और उसके बाद main clause होती है उसमें हमने simple future का आप use करना होता है example आप जैसे इसमें एक और देखियागे एक चीज़ और याद रखना है आपने कि no use of will shell would in if clause ये ध्यान रखना है आपने कि जो हमारे conditional clause होती है जिसमें if होता unless या whether जो भी हमारे पास होता है जो conditional clause होती है if clause होती है जिसका हम बोलते है उसमें हमने if के साथ जो है ये हमने will shell या would का परियोग नहीं करना है इस बात का अपने विशेश तोर पे ध्यान रखना है अब जैसे example देखिया आप नीचे अब देखें if I come daily अब ये हमारे if clause है if I come daily I will meet you अब इसमें देखिए ये हमारी है conditional clause if clause है तो if clause में क्या है if I clause यानि कि इसमें simple present tense है present indefinite है और दूसरी हमारी clause है वो इसमें क्या है will plus verb की first form यानि ये क्या है simple future है तो ये हमारे पादूसरा example देखिए unless he takes care of his health ये हमारी if clause है यानि conditional clause है आप इसमें देखिए आप takes care यानि आप present indefinite tense simple present है और दूसरी main clause क्या रहे है he won't recover कि वो ठीक नहीं हो सकता ये हमारी main clause है और main clause हमारी क्या होगा if will not यहाँ हमारी future indefinite tense है तो इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है कि जो आपकी जो first condition होती है कि जब हमारी clause present tense में होती है यानि की future indefinite का हमने परियोग करना है इस बात का आपने sure करना है अब इसमें एक चीज़ और note कर लिए never use no with unless और until तो ये चीज़ का आपको लगबग पता है कि unless और until खुद अपने आप में negative होते हैं तो इसलिए students ये चीज़ का ध्यान रखना है कि unless और until के यूज़ करने के बाद आपने इस clause में not का परियोग नहीं करना है इन जिस clause में आप unless या until का यूज़ करते हैं वहाँ not का परियोग नहीं करना है क्योंकि unless और until अपने आप में ही negative होते हैं तो इसलिए students अब देखिया कि कि कुछ हमारे पास ऐसे conditions है कि जो condition close होती है हमारी उसमें हमने if के अलावा जो हम use करते हैं तो उसके बाद जो main close होती है उसमें हम will के बजाए जो है दूसरे model auxiliary का भी हम परियोग कर सकते हैं वो conditions के अनुसार यानि किन conditions में हमने किस model auxiliary का use हम करेंगे वो इसमें मैं आपको बताऊंगा इसलिए आप जहान से देखिए पहली condition क्या है यदि sentence हमारा present का है यानि जो वाक्य जो है present का है तो main close किसमें होगी present tense में ही होगी यह हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं उसी का example आप देख सकते हैं जैसे if it rains यानि यह present tense है तो the school remains the schools remain clause यानि कि पूरा जो clause हमारी present tense में है तो यह हमारे पास main clause भी जो है किसमें present tense में ही रहेगी दूसरी condition इसमें देखे दूसरा क्या कहता है यह यदि sentence में possibility हो यानि possibility का sentence हो यानि कोई ऐसा sentence इसमें possibility यानि संभावना का जिकर किया जा रहा है तो वहाँ आप will के बजाए may might का परियोग करेंगे जान रखे इसमें कि संभावना अगर है किसमें may might का परियोग आप करेंगे will की बजाए example देखे जैसे if the fog does not clear if the fog does not clear the flight may get late main condition से हम नहीं बठके हैं यानि हमारी if close वही present tense में है और यहाँ पर भी हमारी present ही है यही का रहा है इसमें present में है तो यहाँ हमने इस चीज़ का ध्यान रखना है अगर sentence में हमारे पास संभावना का जिकर है तो हम main clause के अंदर will की बजाए हम may might का परियोग भी कर सकते हैं या करेंगे यह कह सकते हैं अगली condition देखें अगली condition क्या कहता है यदि sentence में permission का जिकर हो यानि permission ली दी जा रही हो तो फिर हमने क्या करना है वहाँ पर will की जगह पर हमने may या can का परियोग करेंगे अगर इस प्रकार की परिस्थिती पैदा होती है तो example देखिए if you finish your work if you finish your work you can go तो यहां हमने will की बजाए can का परियोग किया है तो इस चीज़ का भी आपने ध्यान रखना है कि अगर बात permission की आ रही है तो वहाँ may या can का परियोग करेंगे will का नहीं next condition क्या करता है next condition हमारी है कि यदि sentence में advice suggestion है advice है या suggestion है तो आपने should या must का परियोग करेंगे will के स्थान पे इसको भी आपने थोड़ा ध्यान से देख लेना है example देखिए इसका क्या करता है if you want get pass if you want get pass you should work hard तो यह हमारी condition यह भी हमारी condition क्या करती है condition first के अंतर करता है कि यह हमारे पास वही present tense है और यह भी हमारा will की बजाए यहाँ पर हमने should का परियोग क्यों किया क्योंकि इसमें एक सुझाव दिया गया है अगर आपने pass होना है तो आपको मैनत करनी चाहिए तो यहाँ advice या suggestion है तो advice या suggestion है तो वहाँ will के बजाए हम should का या must का परियोग करेंगे इस लाइक if you don't know him you must not go there तो वहाँ must का परियोग कर सकते है अगली condition क्या करता है यह यदी sentence आपका इसमें polite request किया गया हो एटिकेट्स हो, सिष्टा चार हो यानि सिष्टा चार का जिकर, एटिकेट्स का जिकर है या request किया गया है, politeness का परियोग किया गया है तो आप वहाँ पर जो है will की बजाए would या good का परियोग भी करेंगे यानि कि वहाँ पर आप politeness या etiquette के लिए या सिष्टा चार के लिए आप would या good का परियोग वहाँ पर करेंगे will के स्थान पर एग्जामपल देख सकते हैं जैसे if you meet him would you tell him to call me तो यहाँ पर would आगया हमारे पास would you tell him to call me अगर आप उससे मिलते हैं तो क्या आप उजह कहता है कि मुझे call करने के लिए कहेंगे तो क्या है यह निवेदन है request है या इस परकार से तो अगर sentence में अगर politeness है या etiquettes है सिष्ट हचार का कोई जिकर है तो वहाँ आपने will के बज़ाए would या could का प्रियोग वहाँ करेंगे अब sentence में लास्ट में आप student एको देखिए इसमें एक note दिया गया है वो note क्या है अब इसमें एक चीज और भी धान रख रही है कि आप you can use present continuous and present perfect with clause with if clause यानि इसमें इसका मतलब यह है कि हमने बात किया गया थी इसमें present simple present या फिर present tense आता है तो यहाँ अपने एक चीज आप note कर सकते हैं कि आप sentence की sense के अनुसार जो हमार पास यहाँ जो यह present है indefinite है जो दिया गया है आप इसके स्थान पर present indefinite के स्थान पर आप present continuous या फिर present perfect tense का भी use किया जा सकता है वो भी wrong आपका नहीं होगा यह चीज भी आपने ध्यान रखने हैं जैसे हम कह सकते हैं if you if you are going Delhi if you are going Delhi you will meet there to my friend यानि हम किस प्रकार से आप कर सकते हैं किसी प्रकार की sentences हम इसमें भी हम बना सकते हैं में से कि आप present continuous और present perfect tense का परियोग भी आप कर सकते हैं इस प्रकार की प्रस्तितियों में क्योंकि tense हमारा present है main चीज हमारी है कि जो condition हमारी जो first तीन जो condition होती है हमारी उसमें पहली condition के अनुशार जो first condition होती है उसमें आपने if clause के साथ आप present indefinite के रहा present continuous और present perfect tense का परियोग भी आप कर सकते हैं according to sense of the sentence तो students ये था आज का हमारा lesson और इस lesson में आज मैंने आपको conditional sentences के part one के अंतरगत आपको मैंने बताया है कि condition first जो है वो क्या होती है जो first तीन हमारी conditions होती है जो present tense में या फिर past में या past perfect होता है उसके अंतरगत आज हमने सिर्फ चर्चा किये है present continuous यानि present tense की यानि condition first जिसको हम बोलते हैं केवल उसके बारे में उमीद करता हूँ कि ये आपको जो है lesson आज का काफी अतक समझ में आया होगा अगर फिर भी कोई problem रहती है तो आप मेरे से इस बारे में आप चर्चा कर सकते हैं comment के जरीए या किसी परकार से भी तो friends इसी परकार से आप लगातार मेरे साथ बने रही है इसी परकार से आप नई नई वीडियोज आप देख पाएंगे और फिर मिलते हैं हम एक और नई topic के साथ एक और नई वीडियोज के साथ next में आप देखना मत बूलीगा इसका part two conditional sentences part two देखना मत बूलीए जो बहुत जल्दी ही इसके तुरंत बाद जो है आपका देखिए friends एक चीज आपने नौट करनी है कि जब भी कोई series particular series होते है कोई topic लिया जाता है तो वो topic तब तक समझ में नहीं आता आपको अच्छे तरिके से जब तक कि उस topic से related सभी वीडियो चाहिए उसमें एक, दो, तीन, चार जितनी भी वीडियोज है अगर आप पूरी series अगर आप नहीं देखते है उसकी तो फिर वो topic आपका अधूरा रह जाता है और एक या दो वीडियो देखने का कोई फैर जो आपका फाइदा नहीं होता है इसलिए किसी भी topic को अच्छे तरीके से समझने के लिए उसको अच्छी तरीके से जो जानने के लिए आप उस पूरे topic से समझ जितनी भी जो दो, एक, दो, तीन, जितनी भी वीडियो जोती हो आप completely देखिए तभी वो topic पूरा आपके समझ में आएगा तो students say that's all from now have a nice day, thank you